नमस्कार दोस्तों, my self Dr. Anand, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हमारे पास यहाँ पर है मेडटेक का एक Nebulizer, एक स्मार्ट Nebulizer. तो करेंगे आज हम इसकी एक अनबॉक्सिंग की ये कैसा है, किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से हम इसको यूज़ करके अपने घर में बच्चे, जवान या बूढ़े जिनको को भी रेस्पिरेटरी ट्रबल है, रेस्पिरेटरी की प्रॉब्लम है, कंजेशन रहता है रेस्पिरेटरी ट्रैक में, उनको इस मशीन की हेल्प से कितनी आसानी से आप आराम दे सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए करते हैं इसकी एक अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पर हमारे पास आप ये देख सकते हैं, यह है मेडटेक का एक Nebulizer और ये वर्क करता है हमारे रेस्पिरेटरी को क्लीन करने के लिए। रेस्पिरेटरी पैकेज अगर जो आपका पैसेज है अगर वो ब्लॉक है तो वहाँ पर इसको क्लीन क्लियर करने के लिए, क्लीन करने के लिए काफ़ी अच्छा वर्क करता है। अनबॉक्सिंग करके दिखाना चाहूँगा आपको। तो यहाँ पर हमें अनबॉक्स करने के बाद हमें कुछ चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि एक हमारी ये मेन मशीन है, साथ में इसके कुछ एसेसरीज़ हैं और हमें इसको टांगने के लिए, वॉल माउंट के लिए छोटी सी कील मिली हुई है, इसको भी साइड में कर देते हैं। और यहाँ पर एक पेपर है जिसमें इसकी यूज़र मैनुअल गाइडेंस आप बोल सकते हैं ये है। चलिए इस करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, निकालते हैं धीरे धीरे। तो कुछ इस तरीके से काफ़ी हैंडी, काफ़ी अच्छी आपको ये मिल जाती है मशीन और ये मशीन काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। अब इसको मैं आपको चला के भी दिखाऊंगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। चलिए मैं इसके ओपन कर लेता हूँ ताकि इसको मैं लगा सकूँ। चलिए आराम से यहाँ पर लग जाएगा। यहाँ पर कुछ एसेसरीज है, इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ और देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या है। तो यहाँ पर आपको कुछ मास्क मिल जाते हैं, जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये बच्चों के लिए मास्क है, जो बच्चों को जो प्रॉब्लम होती है उनके लिए, और ये बड़ों के लिए अडल्ट मास्क है। ये आपका एक मेडिसिन कप है जिसमें हम मेडिसिन को डालते हैं और यहाँ पर ये एक एयर पाइप है जिसके थ्रू हमें ये हवा या मेडिसिन के थ्रू, और यहाँ पर ये एक एयर पाइप है जो कि हमारे एयर ट्यूब से जो पूरी जो मेडिसिन जो है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जाएगी। चलिए यहाँ पे कुछ इतने सारे सामान आपको यहाँ मिल जाते हैं। चलिए आपको मैं चला के दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके से वर्क करता है।
तो यहाँ पर मैंने इसको माउंट कर दिया है। तो यहाँ पर मैंने इसको पावर से अटैच कर दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मशीन है यहाँ पर एक यहाँ से हवा निकलेगी, ठीक है। दूसरा यहाँ से आप जो हवा है वो मशीन खींचेगी और यहाँ से फेंकेगी इस एयर ट्यूब के थ्रू। प्लस हमें एक नीचे साइड में यहाँ पर एक ऑन ऑफ बटन दिया हुआ है, देखिए, तो काफ़ी अच्छा हैंडी से दिया हुआ है। प्लस साथ में आप इसको माउंट करने के लिए, आपको टांगने के लिए कील दिया हुआ जो मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था। इस कील को आप लगा करके अगर आप क्लिनिक है आपकी या हॉस्पिटल है या नर्सिंग होम है या घर पे भी लगाना चाहते हैं, टांगना चाहते हैं, अगर आपके यहाँ परमानेंट यूज़ हो रहा है तो किसी क्लिनिक अगर किसी को प्रॉब्लम हो रही है रेगुलर बेसिस पे तो आप इसको टांग भी सकते हैं। यहाँ पे कील से आप इसको गाड़ के और यहाँ पर दो माउंट लगा करके आप इस तरीके से टांग भी सकते हैं। और अगर कैरी करना चाहे तो आप नॉर्मली आराम से कैरी कर सकते हैं। बहुत ही छोटा सा है बट काफ़ी पावरफुल है। चलिए अब हमें करना है इस जो आपकी एयर ट्यूब है इसको अटैच करना है। काफ़ी ईजिली ये अटैच हो जाता है। टाइट करके आप अटैच कर देंगे तो ईजी आपका ये अटैच हो गया। अब हमारी जो ये मशीन है ये पूरी तरीके से वर्क करने के लिए तैयार है। अब हमें यहाँ क्या चाहिए, हमें यहाँ चाहिए मेडिसिन। तो मेडिसिन की जगह हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे हल्का सा पानी। तो जैसा मैंने बताया कि हम यूज़ करेंगे हल्का सा पानी, तो यहाँ पर आपका ये देखिए मेडिसिन का कप है ये, और इसमें मिनिमम और मैक्सिमम दिया हुआ है। तो हम बहुत थोड़ा सा पानी ले लेंगे इसमें। आपको ये समझना पड़ेगा कि जो पानी है ये एज अ मेडिसिन की तरह मैंने लिया हुआ फॉर एग्जांपल आपको दिखाने के लिए। चलिए अब इस जो मेडिसिन का कप है इसको हम टाइट कर देते हैं अच्छे से। ये पूरी तरह से टाइट हो गया है। और यहाँ पर जो दूसरा सिरा है इस एयर ट्यूब का, उसको हम यहाँ नीचे अटैच कर देंगे। तो अब ये अटैच हो चुका है। अब एज़ पर योर रिक्वायरमेंट है, बच्चे को देना है तो आप बच्चों का मास्क, चाइल्ड मास्क यूज़ कर सकते हैं, और बड़ों को देना है तो ये हम एडल्ट मास्क यूज़ कर सकते हैं। अब इसको इसमें इस मेडिसिन कप में अटैच करना है और यहाँ पर ये अटैच हो गया है। अब हम नॉर्मली मशीन को ऑन करेंगे और देखेंगे किस तरीके से काम करता है। आप देख सकते हैं इसमें से भाप निकल रहा है।
कुछ इसी तरीके से जो भी आप मेडिसिन इसमें डालेंगे वो मेडिसिन निकलेगी। इस बात का ध्यान देना है कि ये जो नेबुलाइज़र है ये सिर्फ मेडिसिन के लिए है, ऐसा भी नहीं है कि आपने विक्स हो गया या कार्बोल प्लस वगैरह की जो कैप्सूल्स आती है वो आप डालिए, क्योंकि वो गर्म पानी चाहिए उसको, चाहिए गर्म पानी, गर्म भाप चाहिए उसके लिए। बट यहाँ पे ये नॉर्मल भाप, नॉर्मल टेम्परेचर की जो मेडिसिन है आप उसी को इनहेल कर रहे हैं। इस बात को आपको ध्यान देना, यहाँ पर आप सिर्फ मेडिसिन डालेंगे, कुछ भी विक्स या ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं डालेंगे इसमें जो आपको गर्म भाप के साथ लेना है, ऐसा कुछ यूज़ नहीं करना है। तो नॉर्मली आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एडल्ट मास्क के साथ भी वर्क करता है कुछ इस तरीके से, और बच्चों के लिए भी चाइल्ड मास्क पे भी काम करता है। चलिए हम इसका मास्क निकाल देते हैं अब ये से। तो ये मास्क निकल गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक ट्यूब लगी हुई है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं किस तरीके से भाप निकल रहा है इसमें से। और जब हम इस मेडिसिन को इनहेल करेंगे तो हमारा जो एयर पैसेज है, जो रेस्पिरेटरी पैसेज है, वो पूरी तरीके से क्लियर हो जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस मशीन के बारे में कि इस मशीन की खासियत क्या है। जैसा मैंने बोला कि मशीन बहुत ही ईजी वे में आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही हैंडी है और बहुत ज़्यादा भारी भी नहीं बोल सकते, काफ़ी हल्की है। और इसका जो वेंटिलेशन है वो काफ़ी अच्छा है। ये वेंटिलेशन पार्क यहाँ पे ये दिया हुआ है साफ साफ, ठीक है। साथ में आप इसको कुछ इस तरीके से रख करके आप यूज़ करेंगे तो आपको, क्योंकि इसमें यहाँ रबड़ का स्टैंड दिया हुआ है तो ये ग्रिपिंग बनी रहेगी और ये हिले डुलेगा नहीं, जहाँ पर भी आप रखेंगे वो स्टैंडिंग में रहेगा। साथ ही साथ जब ये हवा सक करता है तो यहाँ पर देखिए आप एयर पैसेज के लिए एक छोटी सी विंडो दी हुई है होल। जब वो आपका विंडो में जब जो स्पंज है वो गंदा हो जाए तो आप इस स्पंज के साथ, एक छोटे से स्पंज भी दिया हुआ है कील वाले सेक्शन के साथ, इससे आप उसको एक्सचेंज कर सकते हैं, साफ़ कर सकते हैं, ताकि जो एयर है वो ईजिली मशीन घसीट सके और ईजिली आपकी तरफ दे सके। चलिए बात कर लेते हैं इस मशीन की और क्या-क्या खासियत है। तो सबसे पहले ये है पावरफुल कंप्रेसर। जो इसका कंप्रेसर है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, आप लंबे समय तक भी इसको यूज़ करेंगे तो भी कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। विद सेफ्टी फ्यूज़, इसमें सेफ्टी फ्यूज़ भी दिया हुआ है। जब भी कभी बिजली हाई ऊपर नीचे हो जाती है, हाई वोल्टेज जाता है, लो वोल्टेज जाता है, तो ये कहीं उड़ ना जाए, मोटर डैमेज ना हो, कंप्रेसर डैमेज ना हो, इसके लिए इसमें फ्यूज़ भी दिया हुआ है, तो आपकी मशीन भी काफ़ी ज़्यादा सुरक्षित रहेगी। थर्ड, कैन बी माउंट, इसको आप किसी, जैसे मैंने बोला इसको किसी भी तरह आप टांग सकते हैं। यहाँ पर माउंटिंग के लिए दिया हुआ आप देख सकते हैं, यहाँ माउंटिंग के लिए दिया हुआ, आप कहीं पर भी किसी भी एंगल पे, किसी भी कील पे आप इसको लटका सकते हैं, हैंग कर सकते हैं। साथ ही साथ ये काफ़ी ज़्यादा ईजी है पकड़ने के लिए, तो आप इसको पकड़ के भी कहीं भी ले जा सकते हैं, एक से दूसरे रूम आराम से ले जा सकते हैं। साथ ही साथ जो ये मेडटेक कंपनी का ये जो नेबुलाइज़र है, इसकी खास बात ये है कंपनी की कि ये कंपनी 20 साल पुरानी है, तो आप आराम से इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ इसकी जो सबसे अच्छी बात लगी वो यहाँ पर एक क्यूआर कोड है, आप ये देख सकते हैं।
इस साइड भी दिया हुआ है और साफ साफ लिखा हुआ है scan Q R code for repair and service within India, यानी कि इंडिया के अंदर ये ख़राब होता है, आपको बनने के लिए देना है तो आराम से ये खुद ले जाएंगे, आपको सिर्फ स्कैन करना है, अपनी डिटेल सारी फिल करनी है। ये फ्री पिकअप देंगे, यानी कि उन्हीं के बंदे आएंगे, ये प्रोडक्ट लेके जाएंगे और फ्री रिटर्न आपको वापस से डिलीवरी भी करके जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, आप एक बार रख लीजिए, ख़राब हो जाती है स्कैन करिए, वो खुद से आपको बनाकर वापस कर देंगे। साथ ही साथ जो ये नेबुलाइज़र है ये आता है वन ईयर की वारंटी, यानी कि एक साल की वारंटी के साथ। अगर एक साल में कोई भी दिक्कत हुई तो ये आराम से आपको ये बना कर देंगे। तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, काफ़ी यूज़फुल है घर के लिए, आपके क्लिनिक के लिए, क्लिनिक पे यूज़ करना चाहते हैं तो, और कोई नर्सिंग होम छोटा मोटा है तो वहाँ पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जिन भी रेस्पिरेटरी के पेशेंट हैं, जिनको की सांस नली की प्रॉब्लम है, थोड़ा कंजेशन रहता है चेस्ट में, लंग्स में, उनके लिए काफ़ी अच्छी मशीन है, प्योरली रिकमेंडेड है, प्योरली रिकमेंडेड है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ले सकते हैं। कहाँ से लेंगे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं, या फिर उनकी मेडटेक की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर के आप डायरेक्टली खरीद सकते हैं, तो आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये प्रोडक्ट आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए उनके साथ जिनको की रेस्पिरेटरी ट्रैक की प्रॉब्लम है, कंजेशन है, बड़े बुजुर्ग हैं या बच्चे हैं जिनके घर में दिक्कत है, उनको ये सजेस्ट करिए, उनको ये वीडियो भेजिए ताकि उनको इस प्रोडक्ट के बारे में पता लग सके और वो भी अपने घर में इसको मंगा करके अपने घर में जो भी हम बीमार हैं, जिनको ये प्रॉब्लम होती है, उनकी परेशानियों को दूर करें। चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, ताकि क्योंकि हम इस तरह की रेगुलर बेसिस से वीडियोज़ रेगुलर आपके लिए लेकर के आते हैं और आपकी हर वीडियोज़ आपको मिल जाए, इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं Dr. Anand मिलता हूँ आपसे इसी तरीके की अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।